Hello students, welcome to the next class of CBSE 10 Mathematics and uh, 5.2 तक हमने कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। एंड आज के क्लास में जो हम करने वाले हैं स्पेशल टॉपिक, हम इसमें सीखेंगे sum of first n terms, ठीक है। तो आपको यहाँ पे टॉपिक दिख रहा है, हम क्या सीखने वाले हैं, हम सीखने वाले sum of first n terms, ठीक है, ये सीखने वाले। हमने अब तक एपी से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन किए हैं। इवन जो लास्ट हमने एक्सरसाइज कंप्लीट किया उसमें जो फॉर्मूला हमने ज़्यादातर यूज़ किया है वो आपको भूलना नहीं चाहिए। फॉर्मूला हमने क्या यूज़ किया था, A N is equal to A plus N minus one D, isn't it, ठीक है। तो ये फॉर्मूला अब तक आपको बहुत अच्छे से याद हो गया। आज के क्लास में बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड नया चीज़ आप सीखने वाले हैं, किस तरह से जो है आप किसी भी जो एपी का जो टर्म है जी दिए हुए हैं, चाहे जितने भी दिए हुए हैं, उसका सम कैसे निकालेंगे। फॉर एग्जांपल सिंपल एक एपी मैं पहले आपको देता हूँ, ठीक है। मान लीजिए टू फोर एंड सिक्स ये एक एपी है, है ना। एपी होने के लिए जो मिनिमम क्राइटेरिया है वो क्या है कि इसका जो कॉमन डिफरेंस है वो सेम होना चाहिए। तो यहाँ पर आपको कॉमन डिफरेंस सेम मिल रहा है, इसका भी टू है, इसका भी टू है, दैट मीन्स ये एक एपी में है, ठीक है। तो अगर ये एक एपी में है तो इसका अगर मेरे को सम करने के लिए बोला जाए तो मैं इजीली ऐसा कर देता हूँ, चलो two four two plus four plus six कितना हो गया, four plus two six, six plus two six twelve. Sir तो ये एपी का सम है ट्वेल्व, बहुत अच्छा। चलो मैं एक और एपी देता हूँ आपको, उसका सम निकाल के बताओ, थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, अच्छा सर ये एपी में है बिल्कुल, क्योंकि थ्री थ्री का डिफरेंस है, चलिए इसका सम आपने बोला है तो कर देते हैं इसका sum, three plus six plus nine plus twelve, बहुत अच्छा सम आ जाएगा इसका, कितना, three plus six nine, nine plus nine eighteen, eighteen plus twelve thirty, ठीक है। तो चलिए ये तो आपने आसानी से निकाल दिया। अब मैं दे रहा हूँ टू फोर सिक्स, ठीक है, ये question dot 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 two hundred, अब निकाल के बताओ जरा, ये डॉट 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 का मतलब क्या है, इसके आगे टर्म्स कहाँ तक है, लास्ट टर्म है टू हंड्रेड, तो two four six eight ten twelve fourteen sixteen ऐसे करते करते अप टू टू हंड्रेड तक है। तो अब इसका सम निकाल के बताइए। आपने जब मैंने टू फोर सिक्स बताया तो आपने ऐसा कर दिया होगा टू फोर सिक्स इजीली हो गया, इसका भी इजीली हो गया। लेकिन कहने का मतलब ये है जब एपी में नंबर ऑफ टर्म्स बहुत ज़्यादा हो, hundred thousand number of terms हो, तब उस समय आप सम कैसे निकालेंगे। इस समय उस समय आप डेफिनेटली ये वाला प्रोसेस करना नहीं चाहेंगे। Why? Because you have to add so many terms, है ना, two four six eight twelve, and that will be a tedious job. उस वो जो काम होगा आपका बहुत ही टीडियस काम होगा, गलती होने का चांसेस भी रहेगा, ठीक है। सो यहाँ पर एक जन का एंट्री होता है, वो वो कौन है, वो है formula of sum of first n terms of an AP. मतलब इस तरह के प्रॉब्लम को हल करने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला आ चुका है, उस फॉर्मूला का नाम है sum of first n terms of an AP, ठीक है। Now sum of first n terms of an AP, ये निकालने के लिए थोड़ा एपी का बैकग्राउंड हमको पता होना चाहिए। एपी में क्या है, जो फर्स्ट टर्म है उसको ए बोलते हैं, सेकेंड टर्म क्या है ए प्लस डी बोलते हैं, थर्ड टर्म को ए प्लस टू डी बोलते हैं, This all are coming from the formula क्या, a plus n minus one d. देखिए सम को फॉर्मू-, सम का फॉर्मूला समझने के लिए आ, ये वाला फॉर्मूला तो आपको अब तक आना ही चाहिए। अगर ये वाला फॉर्मूला नहीं आता है तो पिछले क्लासेस को अटेंड करके आपको ये फॉर्मूला समझ लेना चाहिए, then you will understand formula है उसका। देखिए मैं अभी जो बताने वाला हूँ डिराइवेशन बताने वाला हूँ, फॉर्मूला एक्चुअली आया बना कैसे है, ठीक है। वैसे मैं आपको फॉर्मूला दे दूंगा, आप रट लेंगे, कुछ क्वेश्चन सवाल सवाल जो है बना भी लेंगे, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन सीखना हमको हमेशा रूट से चाहिए कि ये आया कैसे, जड़ से सीखना चाहिए कि ये फॉर्मूला आया कहाँ से। तो वही चीज़ मैं इस video में, इस क्लास में करूंगा, आपको ये बताऊंगा जब sum of first n terms जो है वो कैसे आया है, ठीक है। तो let us start. तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल आपने, जब हमने स्टार्ट किया था चैप्टर 5 याद है, सेक्शन 5.1 में एक एग्जाम्पल था जिसमें शकीला वो क्या जो अपने डॉटर के हर बर्थडे में जो है hundred rupees then fifty rupees fifty rupees करके इंक्रीज कर रही थी, बर्थडे में मनी रख रही थी, है ना। तो ये वाला एग्जाम्पल को रिकॉल कराता हूँ मैं आपको। क्या Shakila put hundred into her daughter's money box when she was 1 year old, 150 on her second birthday, 200 on her third birthday and so on. यानी कि फोर्थ बर्थडे में कितना रखा होगा उसने, उसने फोर्थ बर्थडे में 250 रखा होगा, फिफ्थ बर्थडे में उसने 300 रखा होगा। इस तरह से 50 50 एवरी ईयर उसने इंक्रीज किया। नाउ अगर हमको ये पता करना है कि चलो how much money will be collected in the money box by the time her daughter is 21, ये जो मनी जमा कर रही है जब उसके डॉटर 21 इयर्स एज की हो जाएगी तब तक उसमें कितना मनी जमा हो जाएगा। देखिए फर्स्ट ईयर से स्टार्ट किया उसने, फर्स्ट ईयर में 100 रुपीज़ रखा है, then second year 150 and every year उसने इंक्रीज किया कितना, 50 रुपीज़ करके इंक्रीज किया। That means एक इस तरह का सीक्वेंस आपको मिल जाएगा, इस तरह का एक जो, प्रोग्रेशन है वो आपको मिल जाएगा एंड वो Arithmetic Progression में ही रहेगा। फर्स्ट ईयर में 100, सेकेंड ईयर में 150, थर्ड ईयर में 250 जैसे मैंने यहाँ पे बताया, then sorry third year में 200, 250 अप टू ट्वेंटी फर्स्ट बर्थडे तक वो जो है ऐसे करके पैसा जमा करती जाएगी, ठीक है। नाउ इसमें हमको ट्वेंटी फर्स्ट मतलब हर साल का हम, अ, 50 50 ऐड करके निकाले एंड then add करें, जैसे कि मैंने यहाँ पर बताया। तो ये जो आपके लिए जो काम होगा it will be a time consuming process and, uh, you may definitely want to make it shorter. जो प्रोसेस है उसको आप ज़रूर एक शॉर्ट प्रोसेस इस्तेमाल करना चाहेंगे, क्योंकि हम लोगों को सबको पसंद है कि काम को कैसे जल्दी और शॉर्टकट तरीके से किया जाए। तो यही फॉर्मूला हम निकालेंगे अभी, ठीक है। नाउ <clears throat> uh, यहाँ पर क्या एग्जांपल, uh, दिया है देखिए, we consider the problem given to Gauss about whom you read in chapter 1। Chapter 1 का एक, uh, सिनेरियो है to solve when you are just 10 years old. He was asked to find, यहाँ पर देखिए ये तो खैर आपको याद नहीं रहेगा I am sure. तो गॉस को क्या कहा गया था, he was asked to find the sum of the positive integer from 1 to 100, ठीक है। चलिए आपको ही मैंने बोल दिया, जैसे अभी मैंने थोड़ी देर पहले जो दिया था 2 4 6 अप टू 200 तक।
सम करने के लिए। वैसे ही यहाँ पे बोला गया कि वन टू हंड्रेड ऐड करने के लिए एक बच्चे को बोला गया वन टू हंड्रेड तक आप ऐड करके बताओ सम क्या है इसका, ठीक है। तो ही इमीडिएटली रिप्लाइड बोल रहे फाइव फाइव थाउजेंड फिफ्टी। नाउ उसने कैसे किया होगा, यही हमारा सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि हाउ ही डिड इट. तो सम निकालने के लिए उसने one plus two plus three up to hundred तक सबको इंडिविजुअली ऐड किया होगा, या फिर आ, अगर इसको ऐड करते हैं इंडिविजुअली तो ये सम मिल जाएगा, ठीक है। नाउ इसको अगर आप रिवर्स वे में ऐड करते हैं, यहाँ पर ध्यान से समझिए स्टोरी को एक जो है समझा के फिर हम फॉर्मूला में आ रहे हैं। अगर इसको रिवर्स में आप ऐड करते हैं तो भी सेम चीज़ आएगा, जैसे कि ये one plus two plus three plus ninety nine up to hundred तक किया, इसको फिर मैंने रिवर्स करके ऐड किया तो इसका क्या आएगा, आंसर सेम ही आएगा, है ना। इसका जो आंसर आएगा इसका भी तो सेम आएगा, नंबर सेम है, हमने बस क्या किया रिवर्स किया। देखिए रिवर्स करने से रिजल्ट चेंज नहीं होता कभी, two plus three is equal to be five होगा and three plus two is equal to be five होगा। तो सम या तो ऐसे करके निकाल सकता है वो, या तो ऐसे करके निकाल सकते हैं। अब दोनों इक्वेशन को अगर हम ऐड कर दें, दोनों इक्वेशन को ऐड कर दे तो s प्लस एस क्या हो जाएगा, टू एस हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा। और यहाँ पर देखिए इसका फर्स्ट टर्म, इसका फर्स्ट टर्म, तो हंड्रेड प्लस वन, फिर नाइन्टी नाइन प्लस टू, उसके बाद क्या आया होगा, नाइन्टी एट आया होगा डेफिनेटली, नाइन्टी एट प्लस थ्री, ऐसा करते करते अब तो लास्ट के टर्म तक फिर hundred plus one, ninety nine plus two. तो आप देखेंगे आपको क्या मिलेगा, सभी टर्म जो है hundred and one, hundred and hundred and one हो जाएगा। देखिए पहला हंड्रेड प्लस वन जब हम कर रहे हैं ये हो गया hundred and one, then ninety nine plus two जब कर रहे हैं ये भी हो गया हंड्रेड एंड वन, उसके बाद ऐसे करते करते नाइन्टी एट प्लस थ्री करेंगे ये भी हंड्रेड एंड वन हो जाएगा। फिर यहाँ पे नेक्स्ट क्या आएगा, फोर आएगा, और यहाँ पे क्या आएगा ninety seven, ninety seven plus four वो भी हंड्रेड एंड वन। बहुत ही इंटरेस्टिंग, मतलब नंबर का जो खेल है इतना इंटरेस्टिंग होता है। तो ये सब एक तरह से आपको क्या मिलेगा, टू एस का जो वैल्यू मिलेगा सब हंड्रेड एंड वन मिलेगा। एंड ये कितने बार होगा, ये होगा हंड्रेड टाइम्स। क्यों हंड्रेड टाइम्स, क्योंकि हम जो सम कर रहे हैं वो वन टू हंड्रेड का कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये जो हंड्रेड एंड वन आएगा ये कितने बार आएगा, ये वन हंड्रेड टाइम्स आएगा, ठीक है। तो वन हंड्रेड टाइम्स अगर आप इसको ऐड करते हैं हंड्रेड एंड वन को, तो उसका शॉर्ट तरीका क्या है, जैसे कि अगर मैं टू को थ्री टाइम्स ऐड करना चाहता हूँ, टू प्लस टू प्लस टू, तो ये ना करके अगर मैं टू इंटू थ्री कर दूंगा तो सेम आंसर आएगा। I am adding two three times, that's why I am multiplying two with three. तो इस यहाँ पर मैं हंड्रेड एंड वन को हंड्रेड टाइम्स ऐड कर रहा हूँ, तो अगर मैं हंड्रेड एंड वन को इंटू हंड्रेड कर दूंगा तो रिजल्ट सेम आएगा। तो हंड्रेड एंड वन इंटू हंड्रेड ये आ गया, और ये टू कहाँ से आया स्टूडेंट्स, ये टू आया यहाँ से, ये वाला टू को हमने यहाँ डाल दिया। तो ये देखिए जो फाइव जीरो फाइव जीरो इसका रिजल्ट था ये हमको मिल गया, ये हमको मिल गया फाइव जीरो फाइव जीरो। तो ये एक तरीका बोल सकते हैं कि इस तरह से उसने निकाला होगा, बट ऐसे करके कि अगर अगर आप करने जाएंगे तो बहुत सारा एपी में आप खुद फंस जाएंगे ये सब निकालने में, ठीक है। तो ये आपको प्रोसेस जो है यहाँ पर ये समझ में आएगा कि कैसे इसको निकाला गया, ठीक है। नाउ आगे देखिए, इसमें जो लॉजिक यूज हुआ है, अब हमको लॉजिक में आना है। पहले मैंने आपको नंबर से दिखा दिया, डायरेक्ट में अगर ए बी सी डी आपके सामने डाल दूंगा, बहुत लोगों के बच्चों में ए बी सी डी डांस करने लगता है। सो ए बी सी डी को डांस करने नहीं देना है, ठीक है। नाउ वो लॉजिक को आप दिमाग में रखिए, जो हमने स्टेप्स किया उसको हम अप्लाई करेंगे धीरे धीरे एंड एक फॉर्मूला में हम पहुंचेंगे। तो हमने क्या देखा, we will now use the same technique to find the sum of the first n terms of an AP. Formula बनाने के लिए हम फर्स्ट एन टर्म्स का फॉर्मूला बनाने के लिए सेम टेक्निक को यहाँ यूज करेंगे, ठीक है। तो जो एपी का टर्म्स होता है, मैंने आपको पहले ही बोला ये अंडरस्टैंडिंग आपके अंदर होना चाहिए। जो एपी का टर्म्स होता है वो क्या क्या होता है, A, first term is always A, second term is A plus D, and third term is A plus 2d, fourth term is A plus 3d, and so on. And from where this is coming? This is coming from the formula an is equal to A plus n minus 1d, ठीक है। आपको अब तक ये फॉर्मूला याद होना, जैसे ए फिफ्थ निकालेंगे तो A plus 4d हो जाएगा, ए सिक्स निकालेंगे तो A plus 5d होगा, लाइक दिस। तो the nth term of the AP is A plus n minus 1d, ये जो फॉर्मूला है nth टर्म ये आ जाएगा। And S denote the sum of the first n terms. तो S हमारे पास क्या है, sum of the first n terms. तो sum of the first n terms निकालने के लिए हम सबको इंडिविजुअली जैसे भी ऊपर में किया था ना, 1 plus 2 plus 3 plus 4 up to 100, तो वही चीज हम इसमें रिपीट कर रहे हैं, ध्यान देना। A plus then second term is A plus D, third term is A plus 2d and up to last term, last term हमारा क्या है, A plus n minus 1d, ठीक है, 1 2 3 up to last term. Now इसको हम रिवर्स करेंगे, जैसे उस वाले केस में हमने क्या किया था, रिवर्स किया था, राइट। तो इसको भी हम रिवर्स करेंगे। रिवर्स करने पे स्टूडेंट्स क्या आएगा, ये सामने आ जाएगा, ये जो है ये क्या होगा, ये सामने आ जाएगा, है ना। Then a plus n minus two d, क्योंकि यहाँ पे एन माइनस वन है तो इसका अगला, इसका जो नेक्स्ट वाला होगा रिवर्स करने पे वो होगा a plus n minus two d होगा, एंड ऐसे करते करते लास्ट में ए प्लस डी ए यहाँ तक आ जाएगा ये, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है कि ये कैसे जो है ए प्लस एन माइनस, देखिए लास्ट टर्म अगर a plus n minus one d है तो इससे जो पहले वाला टर्म होगा वो एक्चुअली कौन सा वाला टर्म होगा, अगर लास्ट वाला टर्म ए एंथ टर्म है तो इससे पहले वाला term actually a n minus one term होगा, समझ में आया ना। जैसे मान लीजिए लास्ट टर्म अगर 10 है तो उससे पहले वाला क्या है, 9 है ना, वो कहाँ से आएगा, टेन माइनस वन करके। उसी तरह से अगर nth, a nth is the last term तो a n minus one is the term before the last term. तो इसका फिर फॉर्मूला में डाल देंगे तो क्या होगा, ए प्लस, अब एन के जगह पे एन माइनस वन आ जाएगा, तो n minus one minus one d, तो ये क्या बन जाएगा, ए प्लस एन, ये माइनस वन माइनस वन हो जाएगा माइनस टू डी, ठीक है। तो इसीलिए जो सेकंड लास्ट टर्म है वो है a plus n minus two d, ठीक है। नाउ हमने उसके बाद क्या किया था, हर एक टर्म को ऐड किया था ना, जैसे इसके ये एस प्लस एस कर दिया टू एस, ठीक है, वो लॉजिक को याद रखना है, उसी को अप्लाई कर रहे हैं हम। अब ए के साथ इसको ऐड करिए, ये पूरा एक टर्म है, ए के साथ जब इसको आप ऐड करेंगे ये स्टूडेंट क्या बन जाएगा, two a plus n minus one d, ठीक है। अब एक को आपने कर दिया ना, बाकी सबको सेम लिख दिया, क्योंकि वहां पर आपने क्या देखा, सब हंड्रेड एंड वन हो चुका था, सब के सब हंड्रेड एंड वन हो चुका था। तो यहाँ पर भी सेम वही चीज होगा, आपने फर्स्ट वाला कर दिया, बाकी आपको ऐड करने की जरूरत नहीं है। ए प्लस इसको अगर आप ऐड करते हैं, देखिए a plus a two a हो जाएगा, n plus n minus one d, ये एक टर्म हो गया, तो बाकी सब टर्म ये हो जाएगा, सेम यही हो जाएगा, ठीक है। तो ये कितना बार है, ये डिवाइडेड बाय नहीं है, समझ, ये कितना बार है, ये जो है एन टाइम्स है। जैसे वहां पे कितना टाइम्स था, वहां पे हंड्रेड टाइम्स था, राइट, तो हमने हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया था। ये है एन टाइम्स, कितना टाइम्स है ये, एन टाइम्स, ठीक है। ये जो two a plus n minus one d, ये जो आएगा हमारा two a plus n minus one d, ये एक्चुअली कितना टाइम्स आएगा, ये आएगा एन टाइम्स। नाउ रिकॉल कीजिए फिर से, मैं दिखाता हूँ ऊपर में क्या किया था हमने इसके बाद, ठीक है। ये अब जगह फॉर्मूला आ जाएगा एंड लॉजिक आपको क्लियर होगा। ये ऐड करने के बाद हमको यहाँ पे क्या मिला था, हंड्रेड एंड वन मिला था हंड्रेड टाइम्स, है ना, hundred and one we got hundred times. तो हमने क्या किया, इसको सम करने के लिए थोड़ी ना hundred and one, hundred and one, hundred one, hundred times add करेंगे, हमने क्या कर दिया, हंड्रेड को ये जो, ये जो हंड्रेड एंड वन है इसको जितना टाइम्स ये आया है उतने से मल्टीप्लाई कर दिया। सेम वे यहाँ पर two a plus n minus one d मेरा कितना टाइम्स आ रहा है, एन टाइम्स आ रहा है। तो मैं क्या करूंगा, two a plus n minus one d को two a plus n minus one d, इसको मैं क्या करूंगा, इसको मैं एन से मल्टीप्लाई कर दूंगा, ठीक है। बस फॉर्मूला आने ही वाला है। उसके बाद हमने क्या किया था स्टूडेंट्स, ये जो टू था, टू एस, टू एस, ये टू को हमने इधर लेके आया, तो यहाँ पर भी तो एक टू है ना, इसको भी हम यहाँ के यहाँ पे लेके आ जाएंगे। जब यहाँ पे लेके आ जाएंगे तो ये एन बाई टू हो जाएगा। तो देखिए फॉर्मूला बन गया हमारा, ये है सम का formula actually n by two, two a plus n minus one d, यही है एपी का एंथ टर्म का फॉर्मूला, ठीक है। अगर ये लॉजिक आपको क्लियर हो जाता है ना, ये जो लॉजिक है बहुत ही वंडरफुल लॉजिक है ये, अगर ये लॉजिक क्लियर हो जाता है ना तो सम का जो फॉर्मूला है, मैंने काफ़ी बच्चे को देखा है, मतलब मेरे एक्सपीरियंस से भूल जाते हैं बार बार, लेकिन ये लॉजिक जिसको याद हो जाएगा ना, ये फॉर्मूला कभी नहीं भूलेगा। फॉर्मूला तब भूलते हैं जब बच्चे डायरेक्टली फॉर्मूला रटते हैं और उसके पीछे का जो स्टोरी है, बहुत लोगों को मज़ा ही नहीं आता कि क्या सर उसको करके क्या समझ के क्या करना है, थोड़ी ना एग्जाम में आने वाला है। भाई एग्जाम के लिए नहीं पढ़ो, सीखने के लिए पढ़ो, ठीक है। सीखने के लिए पढ़ोगे तो एग्जाम तो अपने आप क्रैक हो जाएगा। तो ऐसे करके इसका जो फॉर्मूला है, डिराइवेशन करना एग्जाम में नहीं आता है, बट you should know कि कैसे फॉर्मूला बना हुआ है, कहाँ से आया हुआ है, ठीक है। एवरी फॉर्मूला का एक बैकग्राउंड है। तो ये जो फॉर्मूला है हमारा, मैंने दिखाया आपको किस तरह से फॉर्मूला है। जो एस एन का फॉर्मूला है, sum of first n terms of AP is n by two and two a plus n minus one d, ठीक है। फर्दर आगे बहुत स्टोरी दिया हुआ है, that is not so important, but जो इंपॉर्टेंट है आपको ये याद रखना पड़ेगा, ठीक है। तो एस एन का फॉर्मूला मैं क्लियर कर देता हूँ, कॉपी में नोट कर लीजिए। जो sum of first n terms, पहले हमने क्या पढ़ा था, इससे अब तक हमने ये पढ़ लिया था ए एंथ टर्म कैसे निकालते हैं, the formula for a nth term is a plus n minus one d. Now अभी हम एस एन का फॉर्मूला निकाले हमने, एंड एस एन का फॉर्मूला क्या है, n by two Two A plus N minus one D, ठीक है। ये फॉर्मूला नोट कर लीजिए, आगे देखते हैं इसका क्या बोला, ठीक है। जो मेन पार्ट हमको सीखना था वो हमने सीख लिया है कि क्या एस एन का फॉर्मूला होता है। अब आगे इसका क्या है, चलिए इसको भी देख लेते हैं, ठीक है। तो ये एस का फॉर्मूला हो गया। फॉर्मूला को थोड़ा सा जो है ना मॉडिफाई करने का। देखिए बच्चे, आपको जो मेन यही चीज़ याद रखना है, बुक में थोड़ा सा मॉडिफाई करके और थोड़ा सा अलग तरीके से फॉर्मूला को रिप्रेजेंट रिप्रेजेंट किया हुआ है। ये हो गया फॉर्मूला। इसको टू ए को क्या कर दिया, ए प्लस ए कर दिया, ए प्लस ए, ठीक है। अब ये क्या हो गया, ये फॉर्मूला याद है क्या है ये, ये है ए एन का formula, A N is equal to A plus N minus one D, यही है ना। तो यहाँ पर ये देखिए एन बाई टू, ये A, A plus N minus one D को क्या कर दिया, ए एन कर दिया। तो A N actually last term होता है, हमेशा ए एन क्या होता है, किसी भी टर्म का मान लेते हैं कि वो लास्ट टर्म है, तो उस हिसाब से जो फॉर्मूला मिल जाएगा वो सम का फॉर्मूला होगा S is equal to N by two A plus L, ठीक है। अब मैं क्यों बोल रहा हूँ कि आपको ये वाला फॉर्मूला याद रखना है, देखिए ज़रूरी नहीं है कि हर क्वेश्चन में लास्ट टर्म आपको दिया रहे, ठीक है। तो अगर आप सिर्फ ये फॉर्मूला को याद रखेंगे तो आपका काम नहीं बनेगा, लेकिन अगर सिर्फ आप इस फॉर्मूला को याद रखेंगे तो ज़रूर काम बनेगा, अगर आपका लास्ट टर्म दिया है तो भी, लास्ट टर्म नहीं दिया है तो भी। इसीलिए ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है याद रखना, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, yes but for your knowledge ये जो है इसका ब्रेकअप है, आप इसको रख सकते हैं अपने दिमाग में। बट सम करने के लिए हम ज़्यादा से ज़्यादा इस फॉर्मूला का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि ये फॉर्मूला में अगर एपी में लास्ट टर्म दिया है तो भी हम यूज़ कर सकते हैं, नहीं दिया है तो भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। तो आई होप आपको ये जो फॉर्मूला है sum of first N terms of an AP का, ये समझ में आया होगा, ठीक है ना। देखिए फॉर्मूला जब समझते हैं ना, थोड़ा अंदर से कॉन्फिडेंस आता है और तब क्वेश्चन करने में मज़ा भी आता है। रट लेते हैं तो वो थोड़ा सा एक बोझा ऐसा लगता है कि कहाँ से एक और फॉर्मूला रट लिया, तो बन कैसे रहा है, हम अगर वो चीज़ सीख ले तो ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है चीज़, ठीक है। बना हुआ चीज़ तो चलो ठीक है, लेकिन बन कैसे रहा है अगर वो आ जाए ना तब तो मज़ा ही और है। नाउ फिर हम उस रिटर्न जा रहे हैं उस एग्जाम्पल में, कौन से वाले एग्जाम्पल में, शकीला जहाँ पर वो क्या करती है अपने डॉटर के हर बर्थडे में आ, क्या रखती है, फिफ्टी रुपीज़ करके ज़्यादा रखते जाते हैं। तो पहला बर्थडे में उसने हंड्रेड रखा था, नेक्स्ट वन फिफ्टी, टू हंड्रेड। तो क्वेश्चन क्या था कि ट्वेंटी फर्स्ट बर्थडे तक उसका कितना पैसा हो जाएगा, तो ट्वेंटी फर्स्ट आपका यहाँ पे एन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए लास्ट टर्म नहीं दिया हुआ है, ठीक है ना, तो इस वाले में हम डायरेक्ट वो फॉर्मूला यूज कर देंगे। चलिए ये हो गया हमारा ए, ए इसमें हमको पता है ए कितना है, हंड्रेड है, डी कितना है इसमें फिफ्टी है। तो एस ट्वेंटी वन निकालना है, इसमें क्या निकालना है, एस ट्वेंटी वन। तो फॉर्मूला क्या बोला मैंने, एन बाई टू, ठीक है ना, two A plus N minus one D. तो एन का स्टूडेंट्स वैल्यू है यहाँ पर ट्वेंटी वन बाई टू और टू ए, ए इसमें है hundred plus N minus one, N कितना है twenty one, twenty one minus one कितना हो जाएगा ट्वेंटी इंटू डी कितना है फिफ्टी, ठीक है। तो twenty one by two, two into hundred हो जाएगा two hundred plus two into fifty ये कितना हो जाएगा वन थाउजेंड, ठीक है। तो देखिए ये वाला आ गया हमारा।
सेम यही चीज़ आया हुआ है। Now twenty one by two into ये हो जाएगा वन थाउजेंड टू हंड्रेड, तो वन थाउजेंड टू हंड्रेड कितना होगा, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, जीरो जीरो, तो सिक्स वन ज़ा सिक्स एंड सिक्स ज़ा ट्वेल्व, बारह हज़ार छः सौ, काफ़ी रुपया हो गया। तो, तो इक्कीस साल तक हर बर्थडे में पैसा रखते रखते जो है इतना पैसा जमा हो जाएगा। तो उससे उसके बाद अभी के ज़माने में जैसे क्या डिमांड रहता है मोबाइल का, तो वो एक मोबाइल खरीद लेगी इस पैसे का, ठीक है, खुशी खुशी। तो ये था इसका जो एग्जाम्पल था उसके, उसका solution with the new formula जो हमने अभी अभी सीखा है, बहुत ही मज़ेदार फार्मूला है, ठीक है। यहाँ पर एक रिमार्क दिया हुआ है, the nth term of an AP is the difference of the sum of first n terms and the sum of first n minus one terms. ये हम आ, कुछ क्वेश्चन इसके बेसिस पे रहेगा, इसको हम सीखेंगे। आप सोच रहे होंगे सर ए एन का ये कौन से वाला है कि दूसरा एक और फॉर्मूला आ गया, तो ऐसा कोई बात नहीं है। सिंपल एग्जाम्पल लेके, मैं बहुत ही छोटा एग्जाम्पल लेके इसको जल्दी खत्म करता हूँ क्योंकि ये कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो एक एपी ले लेते हैं जो मैंने फर्स्ट में दिया था आपको, टू फोर सिक्स एंड एट इसमें जोड़ देता हूँ। तो यहाँ पर आ, मान लेता हूँ मेरे को यही एपी है और एपी का एपी का टर्म मैंने खैर यहाँ पे लिख लिया फॉर एग्जांपल, लेकिन मान लेते हैं ये एपी का टर्म हमको पता नहीं है। हमको इस एपी का क्या मालूम है, हमको इस एपी का मालूम है sum of the first four terms. तो sum of the first four terms कितना होगा, देखिए eight plus six fourteen, fourteen plus four eighteen, eighteen plus two twenty. And हमको पता है कि sum of the first three terms, sum of the first three terms कितना, सिक्स प्लस फोर टेन ट्वेल्व। तो ये हमको पता है, ये चीज़ पता नहीं है, भूल जाए कि ये पता है। इस एपी का हमको ये पता है कि first sum of the first four term दिया हुआ है and sum of the first three term दिया है। तो हमको बोला कि भैया ये ये आपको इन्फॉर्मेशन है, आप इसमें से हमको फोर्थ टर्म बताइए क्या होगा इसका फोर्थ टर्म, ठीक है। तो आपको पता है फोर्थ टर्म यहाँ पे एट है, लेकिन देखिए यहाँ से कैसे आएगा। तो फोर्थ टर्म निकालने के लिए अगर मैं एस फोर कर देता हूँ, एस फोर से इससे एक कम एस थ्री माइनस कर देता हूँ, तो मेरा देखिए फोर्थ टर्म आ जाएगा ट्वेंटी माइनस ट्वेल्व कितना, एट्टी, ट्वेंटी माइनस ट्वेल्व एट है ना। देखिए फोर्थ टर्म एट है। तो यही चीज़ इसमें बताने का कोशिश किया गया है कि अगर ए एन टर्म हमको सम से निकालना होगा तो हम क्या करेंगे, एस एन, तो देखिए ए एन है ना, तो यहाँ पे एस एन, तो हमारा ए फोर था, हमने देखिए एस फोर लिया, और एन से एक कम, तो एन से एक कम इसलिए एस माई एस थ्री था यहाँ पे। तो उसी तरह से अगर इसमें आपको एस थ्री और एस टू दिया रहता तो ए थ्री निकालने के लिए आप क्या करते मालूम है आपको, S three minus S two करना पड़ता। तो यही वाला चीज़ इसमें बोला गया है, इसको लेके घबराने का जरूरत नहीं है। आगे एक आध क्वेश्चन भी इसका रहेगा जो उस टाइम करेंगे तो और अच्छे से बेहतर समझ में आएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन नहीं आया, मैंने जितना बताया है इतने में आ जाना चाहिए, नहीं आया तो मेरे को बताना जरूर, ठीक है, कि नहीं आया सर।
Now 11, एग्जाम्पल 11, एग्जाम्पल 11 में देखिए क्या बोला है, find the sum of first 22 terms of the AP 8 3 minus 2। ये एपी में है बोल दिया, और उसका फर्स्ट 22 टर्म्स का आपको सम निकालने बोले, यानी कि n is equal to 22 हो गया, a is equal to इसमें कितना है 8 है, d is equal to 3 minus 8 and 3 minus 8 is equal to क्या होता है स्टूडेंट्स, माइनस फाइव होता है ना, माइनस में भी d आ सकता है। एस एन का फॉर्मूला हमने अभी आपको, अभी अभी आपको क्या सिखाया, n by two, two A plus N minus one D. Fast करने की कोशिश करेंगे हम, ठीक है। तो n by two, two A plus N minus one D, fast करेंगे विथ एवरी स्टेप। तो n का, n क्या है 22 है, a क्या है 8 है एंड d क्या है माइनस फाइव। ये सारा का सारा हम पुट कर देंगे, ये पुट कर दिया हमने। तो टू इंटू एट कितना होगा, अगर मैं यहाँ पे पुट करके दिखाऊं आपको, twenty two by two, two into eight plus N minus one, N इसमें कितना है 22 है, माइनस वन, डी का वैल्यू है माइनस फाइव। जब डी का नेगेटिव में रहेगा तो ऑब्वियसली उसको ब्रैकेट में आपको रखना ही होगा, ठीक है ना। तो टू इंटू एट कितना होता है 16, प्लस 22 माइनस वन कितना होता है 21, 21 इंटू माइनस फाइव, तो इज इक्वल टू ये टू इलेवन या ट्वेंटी टू हो जाएगा, तो 11 आ गया। 16 plus, plus twenty one into minus five क्या हो जाएगा माइनस वन जीरो फाइव, तो 16 माइनस वन जीरो फाइव होगा माइनस एटी नाइन, ये दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस नाइन हंड्रेड एंड सेवेंटी नाइन, यानी कि sum of the first 22 terms of the AP is minus nine hundred and seventy nine, ठीक है स्टूडेंट्स। नाउ एग्जाम्पल 12 देखते हैं, कॉपी में नोट करते जाइएगा, ठीक है। क्या है एग्जाम्पल 12 में, If the sum of first 14 terms of AP is 1050, find its first 10 terms. थोड़ा सा अलग टाइप का क्वेश्चन दिया हुआ है। And the 20th term, इसमें क्या दिया हुआ है आपको, इसमें क्या दिया हुआ है आपको, sum of first 14 terms of the AP which is 1050, ठीक है। बोला है फर्स्ट टर्म इज 10, ओके थोड़ा सा क्वेश्चन गलत पढ़ लिया था मैंने शुरू में। इसका फर्स्ट टर्म बोला है 10, फाइंड द ट्वेंटी टर्म, ट्वेंटी टर्म आपको निकालने बोला है। तो सम ऑफ फर्स्ट 14 टर्म्स दिया है, मतलब एस फोर्टीन दिया हुआ है, ठीक है। एस फोर्टीन कितना दिया हुआ है 1050, 1050। एस फोर्टीन का फॉर्मूला क्या होगा, एस फोर्टीन का फॉर्मूला होगा, क्योंकि एस एन का फॉर्मूला आप लिखेंगे पहले, है ना, ऐसा फॉर्मूला लिखते रहना चाहिए, आदत बन जाएगा और भूलेंगे नहीं। एस एन होता है N by two, two A plus N minus one D. तो एस एन मतलब हमारे को दिया हुआ है एस फोर्टीन, तो एस फोर्टीन का हो जाएगा fourteen by two, two into A, A यहाँ पे फर्स्ट टर्म दिया हुआ है 10, डाल दीजिए 10 प्लस एन माइनस वन मतलब फोर्टीन माइनस वन, और डी हमको पता नहीं है इसमें, ठीक है, is equal to S fourteen पता है हमको कितना है 1050 है। तो ये इक्वेशन को सॉल्व करेंगे ना तो आपको डी का वैल्यू पता चल जाएगा, ठीक है। देखिए टू सेवन या फोर्टीन।
टू टेन जा ट्वेंटी प्लस फोर्टीन माइनस वन कितना हो जाएगा, thirteen D is equal to one zero five zero. Now seven को मैं इधर लेके चला जाता हूँ, मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं आप चाहे तो। Twenty plus thirteen D is equal to क्या हो जाएगा, one zero five zero by seven, one thousand fifty by seven, और thirteen D is equal to, इसको अगर कैंसिल करते हैं, सेवन वन जो सेवन, थर्टी फाइव, सेवन फाइव थर्टी फाइव, जीरो, वन फिफ्टी हो गया। वन फिफ्टी, ये ट्वेंटी को मैं इधर लेके आता हूँ तो ये माइनस ट्वेंटी हो जाएगा, है कि नहीं। तो डी इज इक्वल टू कितना हो रहा है, one fifty minus twenty, one thirty by thirteen, D का वैल्यू कितना हो गया, टेन हो गया। अब इसमें आपको ट्वेंटी टर्म निकालना है, मतलब ए ट्वेंटी निकालना है। तो इसके लिए कौन सा फॉर्मूला यूज होगा, थोड़ा सा दिमाग लगाइए, कौन सा फॉर्मूला यूज होगा, यस ए एन का फॉर्मूला यूज होगा। ए ट्वेंटी निकालना है हमको, तो यानी कि ए प्लस नाइनटीन डी होगा। चलिए ए ट्वेंटी निकालते हैं। ये तो A twenty, A plus twenty minus one D, मतलब ए प्लस नाइनटीन डी हो जाएगा। ए हमारे पास है टेन और नाइनटीन इंटू डी, तो टेन प्लस वन नाइन्टी आंसर हो जाएगा टू हंड्रेड। ठीक है, समझ में आया। नेक्स्ट एग्जाम्पल, एग्जाम्पल थर्टीन करते हैं स्टूडेंट्स, नोट करते जाइएगा कॉपी में साथ साथ। एग्जाम्पल थर्टीन में क्या बोले, how many terms of the AP twenty four, twenty one, eighteen must be taken so that their sum is seventy eight. अच्छा, तो यहाँ पर सम दिया है आपको, लेकिन ये सम कितने सारे टर्म्स का है ये नहीं बोला, आपको वही निकालना है कि कितने सारे टर्म्स का जो है सम सेवेंटी एट है। यहाँ पे आपको ए पता चल गया और यहाँ से डी भी पता चल जाएगा। तो एस एन का जो फॉर्मूला है वो यूज करेंगे तो एन का वैल्यू निकल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर क्या इस तरह क्वेश्चन में पहले ए लिख लीजिए, A is equal to twenty four, D is equal to twenty one minus twenty four कितना होगा, ये माइनस में आ जाएगा D, and S N is equal to दिया हुआ है आपको सेवेंटी एट। एस एन का formula, by the formula of S N we have N by two, two A plus N minus one D. ठीक है ना, तो एस एन कितना है, सेवेंटी एट है, एन तो पता नहीं है, टू इंटू ए पता है ना हमको, ए कितना है, ए ए ए ए है twenty four, two into twenty four plus N minus one, N कितना है, एन है हमारे पास पता ही नहीं है, यही तो निकालना है। डी कितना है, माइनस थ्री है। ठीक है, तो ये टू को मैं इधर लेके आता हूँ, सेवेंटी एट इंटू टू कितना हो जाएगा, वन हंड्रेड एंड फिफ्टी सिक्स। ठीक है, मल्टीप्लीकेशन चेक कर लीजिए, तो टू इंटू ट्वेंटी फोर कितना होगा, फोर्टी एट होगा, प्लस एक बार में मल्टीप्लाई कर देते हैं, minus three into N minus three N हो जाएगा, ये प्लस को हटा देते हैं, एक बार मल्टीप्लाई कर देते हैं एक बार में, minus three N and minus three into minus one हो जाएगा प्लस थ्री। ठीक है, तो वन फिफ्टी सिक्स is equal to, अब एन के साथ ये मल्टीप्लाई कर दें, forty eight n minus plus into minus minus three n square plus into plus ये हो जाएगा थ्री एन, ठीक है। वन फिफ्टी सिक्स को इधर लेके जाते हैं, इसको इधर लेके आते हैं, एक ही बात है। तो चलिए माइनस थ्री एन स्क्वायर को इधर लेके आऊंगा तो प्लस थ्री एन स्क्वायर हो जाएगा। Forty eight n plus three n क्या होता है, फिफ्टी वन एन होता है ना। तो फिफ्टी वन एन प्लस में है इस साइड में, जब मैं इसको इधर लेके आऊंगा तो माइनस में हो जाएगा, minus fifty one n is equal, अच्छा यहाँ पे प्लस वन फिफ्टी सिक्स पहले से है, इसको भूलना नहीं है बेचारे को, ठीक है। तो इज इक्वल टू कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है। सबको इधर लेके आएंगे तो इधर जीरो रहेगा। नाउ यहां से आप थ्री कॉमन ले सकते हैं मेरे ख्याल से, हाँ थ्री कॉमन आ जाएगा तो एन स्क्वायर हो जाएगा ये, थ्री सेवनटीन जा होता है फिफ्टी वन एंड थ्री फिफ्टी टू जा होता है वन फिफ्टी सिक्स, तो plus fifty two is equal to zero. तो थ्री को इधर लेके जाएंगे तो हमको एक इक्वेशन मिलेगा, वो इक्वेशन होगा n square minus seventeen n plus fifty two is equal to zero. तो अब हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। इस इक्वेशन को सॉल्व करके जो वैल्यू निकलेगा वो होगा हमारा एक्चुअल में आंसर। तो चलिए इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। ये क्या दिख रहा है आपको, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है ना। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करना आपको ऑलरेडी आता है, बहुत सारे फॉर्मूला हमने सीखे हुए हैं, तो उसमें से कोई भी फॉर्मूला आप लगा सकते हैं, चाहे मिडिल टर्म लगा दीजिए, चाहे आप कंप्लीटिंग द स्क्वायर लगा दीजिए, चाहे आप जो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला है वो लगा दीजिए, जिससे आपको इजी लगता है, ठीक है। तो पहले हम b square minus four a c यहाँ निकाल लेते हैं ना। बी स्क्वायर, यहाँ पे बी का वैल्यू क्या है, माइनस सेवनटीन है, तो b square minus four a c minus seventeen का square minus four into a यहाँ पे कितना है, वन है, और सी कितना है, फिफ्टी टू है। फटाफट इसको सॉल्व कीजिए, देखते हैं कितना, देखिए कितना आता है। B square minus four a c quadratic equation में निकालना क्यों जरूरी है, ताकि हमको ये पता लग जाए इसका सॉल्यूशन होगा या नहीं होगा। तो माइनस सेवनटीन का स्क्वायर कितना होगा, two hundred and eighty nine. Seventeen का स्क्वायर सबको मुंह से ही याद हो जाना चाहिए, सेवनटीन इंटू सेवनटीन होता है टू हंड्रेड एंड एटी नाइन। उसके बाद minus four into one into fifty two, ये कितना हो जाएगा, फोर टू ज़ा एट एंड फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। तो two eighty nine minus two hundred and eight, two eighty nine minus two hundred and eight, nine minus eight हो जाएगा वन एट्टी वन। तो इसका मतलब इसका सॉल्यूशन निकल सकता है। तो यहाँ पे एन का जो वैल्यू होगा वो क्या होगा, क्वाड्रेटिक फॉर्मूला याद है, एक्स इज इक्वल टू क्या होता था, minus b plus minus root over b square minus four a c by two a, यही होता था। तो यही चीज़ हम लगाएंगे यहाँ पे, एन इज इक्वल टू क्या होगा, minus b plus minus root over b square minus four a c by two a. तो माइनस बी, यहाँ पर बी कितना है, बी पहले से माइनस सेवनटीन है, यानी कि माइनस माइनस सेवनटीन, ठीक है, प्लस माइनस एट्टी वन, ये b square minus four a c का वैल्यू निकाला है दोस्त, यहाँ पे एट्टी वन है। टू ए, तो टू इंटू ए कितना है इसमें, वन है, है ना, ये देखिए एन यहाँ पे वन है।
तो minus into minus plus seventeen plus minus eighty one का रूट कितना होगा, नाइन होगा बाई टू। तो यहाँ पे दो वैल्यू आएगा, एक होगा seventeen plus nine, seventeen plus nine कितना हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स बाई टू, और seventeen minus nine, seventeen minus nine करेंगे तो कितना आएगा, एट आएगा, एट बाई टू, ठीक है। तो टू थर्टीन या सिक्सटीन होता है एंड टू फोर या एट होता है, तो देखिए फोर और थर्टीन, ठीक है ना। तो यहाँ पर दोनों ही वैल्यू हो सकता है क्योंकि n का वैल्यू हमारा पॉजिटिव में है, अगर कोई माइनस में आता तो वो उसको हम रिजेक्ट कर देते हैं क्योंकि जो नंबर ऑफ टर्म्स होता है वो कभी माइनस में नहीं हो सकता। तो यहाँ पर नंबर ऑफ टर्म्स जो है थर्टीन भी हो सकता है, नंबर ऑफ टर्म्स जो है फोर भी हो सकता है, दोनों ही इसमें पॉसिबल है। तो हमारा आंसर जो है दोनों ही होगा इसमें। Both the values of n are admissible, so the number of terms is either four और थर्टीन, ठीक है। तो समझ में आया ये प्रोसेस। देखिए इस तरह के क्वेश्चन में ना जहाँ पर सम दिया हुआ है और n का वैल्यू निकालना पड़ता है, जनरली होता क्या कि यहाँ तक तो आप कर लेते हैं, ठीक है बच्चे यहाँ तक कर लेते हैं, उसके बाद जैसे ये क्वाड्रेटिक में आता है ना तब वो घबरा जाते हैं। तो देखिए तब घबराना नहीं है, हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन का चैप्टर किस लिए सीखा है, उसको यूज करना है हमको। ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आ गया तो हमको पता है आंसर आने के बाद उसको चेक करना है कि ये आंसर अप्लाई हो सकता है कि नहीं हो सकता। तो यहाँ पर हमको नंबर ऑफ टर्म्स था क्वेश्चन, तो नंबर ऑफ टर्म्स हमेशा पॉजिटिव इंटीजर में आना चाहिए। पॉजिटिव इंटीजर में अगर आया तो वो पॉसिबल, तो यहाँ पर दोनों पॉजिटिव इंटीजर में आया है तो दोनों आंसर इसमें हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा एक्सप्लेनेशन भी दिया हुआ है, देखिए कि क्यों दोनों हम ले सकते हैं। In this case the sum of first four term is equal to sum of the first thirteen term is equal to seventy eight. Two answer are possible because the sum of the terms from fifth to thirteenth will be zero. This because a is positive and d is negative. समझ में आया? A पॉजिटिव है हमारा और d क्या है, नेगेटिव है, मतलब वो घटता जा रहा है, तो इसीलिए ये पॉसिबल है बोल रहा है। So that some more terms will be positive and some others negative and will cancel out each other, तो ये पॉसिबल हो सकता है, ठीक है। तो आप चाहे तो रफ में बैठ के ये चेक कर सकते हैं, है ना। तो एग्जाम्पल जो थर्टीन हमने किया ना स्टूडेंट्स, ये इस तरह क्वेश्चन आपको टेक्स्ट में मिलेगा एंड एग्जाम्पल में भी रहता है, आई मीन एग्जाम में भी रहता है। तो please pay more attention to this और बार बार इस तरह क्वेश्चन को प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि होता क्या है ये स्टेप के बाद थोड़ा सा जो है कदम लड़खड़ा जाते हैं, वो नहीं होना चाहिए, ठीक है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन का इसीलिए आपको जो नॉलेज है वो पहले दिया गया एंड अरिथमेटिक हम बाद में कर रहे हैं। नाउ एग्जाम्पल फोर्टीन हम देखेंगे। Find the sum of first hundred positive integers, sorry thousand positive integers, first n positive integers. तो एन में बाद में आते हैं, पहले थाउजेंड वाला कर लेते हैं, फर्स्ट वाला क्वेश्चन। तो sum of first one thousand positive integer, obviously ये एपी में ही है। तो फर्स्ट वन थाउजेंड पॉजिटिव इंटीजर क्या होगा, one two three four five six up to one thousand, यानी कि फर्स्ट टर्म इसमें क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, है ना। एंड लास्ट टर्म इसमें क्या हो जाएगा, वन थाउजेंड हो जाएगा, सॉरी फर्स्ट टर्म ए है जो कि वन होगा, तो इसमें अपने जो सम का सेकेंड फॉर्मूला है वो फॉर्मूला लगा के आप आसानी से निकाल सकते हैं, या तो आप जो नॉर्मल फॉर्मूला मैंने बोला था याद रखने के लिए इस फॉर्मूला से भी कर सकते हैं। मैं दिखा देता हूँ कैसे। Two A plus N minus one D, तो आपको पता है इसमें जो नंबर ऑफ टर्म्स है वो कितना है, वन से थाउजेंड, यानी कि थाउजेंड है, तो एन का वैल्यू इसमें कितना हो जाएगा, वन थाउजेंड हो जाएगा। One thousand by two, two A मतलब two into one, first term तो इसमें वन ही है, plus one thousand minus one कितना हो जाएगा, nine hundred and ninety nine. D का वैल्यू इसमें कितना होगा, वन ही होगा, है ना। तो nine thousand nine hundred ninety nine, sorry nine hundred ninety nine into one, nine hundred ninety nine ही होगा, is equal to one thousand by two into ये कितना हो रहा है, टू प्लस नाइन नाइन नाइन, तो ये हो जाएगा वन थाउजेंड वन। तो ये आ गया ना हमारा one thousand by two into one thousand one. तो इसको आप कैंसिल करेंगे तो टू इंटू कितना आ जाएगा, five hundred and five hundred into one thousand one, ठीक है। तो ये फॉर्मूला से भी आंसर आ गया और जो लास्ट टर्म वाला फॉर्मूला है उससे भी आंसर आ गया। इसीलिए मैंने बोला कि ये फॉर्मूला याद रखिए तो सारे सवाल आप कर पाएंगे। अगर सिर्फ इसको याद रखेंगे तो जिस जो वाला क्वेश्चन इस फॉर्मूला से होगा सॉल्व वो भी आप भूल जाएंगे, ठीक है। तो इस वाले फॉर्मूला से हमारा आंसर सेम आया। इसमें स्टेप भी वही है, नंबर ऑफ स्टेप्स भी कोई ज़्यादा नहीं है कि ऐसा नहीं है कि ये स्टेप ये करने से स्टेप्स ज़्यादा हो जा रहे हैं, ठीक है। बल्कि ये जो फॉर्मूला एक्चुअली इसी का एक्सटेंशन है, यहीं से आया हुआ है ये फॉर्मूला, ये फॉर्मूला यहीं से आया हुआ है जो हमने पहले ही देखा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट में बोला है फर्स्ट एन पॉजिटिव इंटीजर का सम निकालने के लिए, ठीक है। तो फर्स्ट एन पॉजिटिव इंटीजर, तो फर्स्ट टर्म तो उसका वन ही होगा, सेकंड टर्म टू ही होगा, मतलब ये जो आंसर होगा ये आपका इन टर्म्स ऑफ एन ही रहेगा, ठीक है, क्योंकि इसमें नंबर ऑफ टर्म्स ही आपको पता नहीं है। तो इसमें सीधे सीधे फॉर्मूला में आप डाल दीजिए, ये जो फॉर्मूला है इसी को यूज़ कर लेंगे, एन का वैल्यू खाली पुट नहीं करेंगे। S N is equal to N by two two A plus N minus one D है ना। तो इसमें हम एन का वैल्यू पुट नहीं कर पाएंगे बस, बाकी ए का वैल्यू वन है तो टू हो जाएगा, एन माइनस वन डी का वैल्यू भी इसमें वन ही है, ठीक है। तो देखिए क्या हो जाएगा ये, N by two into two, N by two into two क्या होगा, N by two into two अगर करेंगे तो टू टू कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा एन प्लस, इसको अगर हम करते हैं तो N into N minus one by two आएगा, ठीक है। उसके बाद टू एन एलसीएम कर रहे हैं हम, इसके नीचे क्या है वन है, तो ये वन और टू का एलसीएम टू होगा, two N plus N N minus one, ठीक है। ये मल्टीप्लाई कर देते हैं एक बार में, एन इंटू एन क्या होता है, एन स्क्वायर होता है, N into N N square, और एन इंटू वन ये हो जाएगा माइनस एन, समझ में आया? अब देखिए टू एन माइनस एन करूंगा तो क्या होगा, टू एन माइनस एन तो प्लस एन आएगा, है ना, n plus n square by two, इस दोनों में से एन कॉमन आ जाएगा, तो आंसर क्या बना आपका, यहाँ, यहाँ रह जाएगा वन क्योंकि आपने एन कॉमन ले लिया है, और यहाँ पे रह जाएगा एन, तो n into one plus n by two, ठीक है, n into one plus n by two. तो यही आंसर है। यहाँ पर देखिए खाली वन प्लस एन को यहाँ पे एन प्लस वन लिखा गया है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वन प्लस टू और टू प्लस वन का वैल्यू सेम ही होता है। एग्जाम्पल फिफ्टीन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन इजी इजी है, लेकिन बहुत ही, अ, मतलब इस तरह का क्वेश्चन है कि अगर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो भूल जाएंगे। MATH है ही ऐसा सब्जेक्ट, ठीक है, करते समय तो इंटरेस्टिंग लगता है जब हम अच्छे से समझ लेते हैं, फिर नहीं करने से कहीं किसी भूल जाते हैं हम, है ना, तो प्रैक्टिस करते रहना। Find the sum of first 24 terms of the list of numbers whose nth term is given by. अच्छा, first sum of first 24 terms निकालने के लिए बोला है, जिसका nth term आपको दिया हुआ है, nth term का फॉर्मूला बना के दिया हुआ है एक, a n is equal to three plus twenty nine। तो आपका इसका 24 टर्म्स का सम निकालने बोला है। तो आप क्या करेंगे, इसमें से, अ, फर्स्ट टू थ्री टर्म निकाल लेंगे। तो ये ए एन का फॉर्मूला है, तो एन का वैल्यू एक बार वन लेंगे तो आपको फर्स्ट टर्म मिल, मिल जाएगा। तो देखिए एन का वैल्यू जब वन लिया, एन का वैल्यू जब वन लिया, यहाँ पे वन, यहाँ पे वन पुट करेंगे तो ए वन का क्या हो जाएगा, three plus two into one, A one is equal to five. उस तरह से ए टू जब करेंगे तो a three plus two into two, two two जब four plus three seven, A three is equal to क्या हो गया, three plus, three plus two into three, two three जब सिक्स, सेवन एट नाइन, एंड ऐसे करके आप निकाल सकते हैं और ज़्यादा जितना चाहिए, लेकिन तीन से ज़्यादा हमको चाहिए नहीं सम निकालने के लिए, है ना। फाइव सेवन नाइन, तो इसका कॉमन डिफरेंस हमको मिल रहा है two, A is equal to five है, कॉमन डिफरेंस कितना है सेवन माइनस फाइव टू, ठीक है। हमको क्या बोला है एस ट्वेंटी फोर निकालने के लिए, तो एस ट्वेंटी फोर क्या होगा, फॉर्मूला यूज करेंगे एस एन का, N by two, two A plus N minus one D, ठीक है ना। तो S twenty four is equal to क्या होगा, twenty four by two, two into A, A का वैल्यू क्या है स्टूडेंट्स फाइव है, plus N minus one, N कितना है स्टूडेंट्स, यस ट्वेंटी फोर है, माइनस वन, बिल्कुल ध्यान से देखना, डी कितना है टू है, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर डिवाइडेड बाई टू, ये तो ट्वेल्व हो जाएगा, सब बता देंगे ये तो ना। टू इंटू फाइव कितना होता है ten, twenty four minus one twenty three, twenty three into two forty six, समझ में आया। तो ये हो जाएगा twelve, uh, into fifty six, and twelve into fifty six का वैल्यू होगा six hundred and seventy two, multiply करके देख लीजिए, ठीक है, fifty six into twelve six hundred and seventy two. तो sum of the first twenty four terms of the list is six hundred seventy two. तो यहाँ पर ये जो क्वेश्चन था एक अलग टाइप का क्वेश्चन था जिसमें एपी का, अ, जो टर्म्स है वो एक जनरल फॉर्म में दे दिया था, ये कि एपी का टर्म है, तो इसमें हमको एपी का टर्म्स निकाल लेना था इस तरह से, ठीक है। तो this is also an important question, ठीक है।
नेक्स्ट एग्जाम्पल uh, 16 देखते हैं। एग्जाम्पल 16 जो है 5.3 से पहले का लास्ट एग्जाम्पल है, उसके बाद हम लोग एक्सरसाइज स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये एक एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन है एंड रियल लाइफ सिचुएशन से रिलेट करके क्वेश्चन दिया हुआ है। बोला a manufacturer of TV sets produce 600 sets in third year, third year में 600 सेट बनाया उसने, 700 sets in the seventh year, assuming that production increases uniformly by fixed number every year। देखिए यहाँ पर एक हिंट आपको दी है कि production increases uniformly by a fixed number, मतलब सेम नंबर ऑफ प्रोडक्ट जो है, जो टीवी है वो एवरी ईयर इंक्रीज होता है। दैट मीन्स यहाँ पर आपको एक हिंट दे दिया कि ये जो ये जो सीरीज होगा, ये जो सीक्वेंस बनेगा, प्रोग्रेशन बनेगा, वो एपी का बनेगा। अब यहाँ पर दो बात बोल दिया है कि टीवी सेट 600 प्रोड्यूस्ड इन कौन सा ईयर, थर्ड ईयर, यानी कि A three is equal to six hundred बोला है। आपको क्वेश्चन को क्रैक करके है ना न्यूमेरिकल के भाषा में लेके आना सीखना होगा। And 700 sets in the seventh year बोला है, तो A seven is equal to seven hundred. ये दो चीज तो पक्का आपको पता चल गया अभी। और ये भी बोल दिया है कि it is increasing uniformly at a fix number every year, that means it is an AP, ये तो है। The production in the first year, that means आपको ए का वैल्यू निकालना है। तो इस तरह का क्वेश्चन हमने बहुत किया हुआ है। ये दो इक्वेशन बना के हम इसमें से निकालेंगे। ए थ्री क्या हो जाएगा, ए प्लस टू डी हो जाएगा, A plus two D is equal to six hundred, equation one, and A seven क्या होगा, A plus six D is equal to seven hundred, ये इक्वेशन टू। नाउ इक्वेशन वन से इक्वेशन टू को माइनस कर दीजिए, equation two minus equation one. Equation two में क्या है, ए प्लस सिक्स डी है, माइनस इक्वेशन वन में क्या है, ए प्लस टू डी। हम ऐसे वर्टिकली भी करते हैं ज़्यादातर, हॉरिजेंटली भी माइनस कर सकते हैं। तो 700 माइनस सिक्स हंड्रेड, ठीक है, इक्वेशन टू माइनस इक्वेशन वन किया हर एक टर्म में। तो A plus six D minus A minus two D, seven hundred minus six hundred क्या हो जाएगा, वन हंड्रेड हो जाएगा, plus A minus A cancel, six D minus two D, four D हो जाएगा, four D is equal to hundred, D is equal to hundred by four, तो डी इज इक्वल टू कितना आ गया हमारा, डी इज इक्वल टू आ गया twenty five, four twenty five से हंड्रेड होता है, तो डी का वैल्यू ट्वेंटी फाइव हो गया। ये नहीं पूछा है, मतलब ये ये क्या आ गया, जो कितना करके इंक्रीज हो रहा है प्रोडक्शन, हमको ए पूछा है, तो डी का वैल्यू आप इक्वेशन वन में पुट कर दीजिए तो ए का वैल्यू आ जाएगा। Putting D is equal to twenty five in equation one, तो A plus two into twenty five is equal to six hundred, two into twenty five कितना होगा, फिफ्टी होगा, तो सिक्स हंड्रेड माइनस फिफ्टी ये हो जाएगा फाइव हंड्रेड एंड फिफ्टी, यानी कि फर्स्ट जो ईयर में प्रोडक्शन है वो कितना है, फाइव फिफ्टी है। ये रहा हमारा आंसर, सही है।
नाउ बाकी चीज़ आप निकाल सकते हैं। Production in the tenth year, tenth year का प्रोडक्शन मतलब ए टेन निकालना है। ए टेन का फॉर्मूला क्या होगा, यस ए एन का फॉर्मूला यूज करेंगे, A plus ten minus one D, ठीक है। तो ए टेन निकाल लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू के लिए हमको क्या निकालना होगा, A ten, A plus ten minus one D मतलब ए प्लस नाइन डी हो जाएगा। ए का वैल्यू आ गया हमारे पास five fifty plus nine into D कितना है, ट्वेंटी फाइव है, तो नाइन ट्वेंटी फाइव से कितना होगा, टू हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव है ना। तो five fifty plus two hundred and twenty five ये हो जाएगा सेवन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो एक स्टेटमेंट में लिखिएगा तो production of TV in tenth year is seven hundred twenty five. Total production first seven year, तो टोटल प्रोडक्शन मतलब क्या, टोटल हम कैसे निकालते हैं, ऐड करके निकालते हैं, यानी कि आपको क्या निकालने बोला है, एस सेवन निकालने के लिए बोला है अभी। तो एस सेवन के लिए आप क्या यूज करेंगे, एस एन का फॉर्मूला यूज करेंगे। S N is equal to क्या होता है, N by two, two A plus N minus one D, है ना। अब यहाँ पे ए और डी दोनों का वैल्यू पता है, एन तो हमारे लिए अभी सेवन हो जाएगा क्योंकि sum of first seven years बोला है, तो पुट कर देते हैं और आंसर निकाल देते हैं, कौन सा बड़ा बात है। इसमें एस सेवन निकालना है, पुट करो एस सेवन एंड टू का वैल्यू है, ए का वैल्यू फाइव फिफ्टी हमने निकाला है, प्लस एन है यहाँ पे सेवन माइनस वन सिक्स लिख देते हैं direct, seven minus one six, D का वैल्यू हमने निकाला हुआ है ट्वेंटी फाइव, ठीक है। Seven by two, two into five hundred and fifty कितना होगा, टू फाइव ज़ा टेन, कैरी वन, टू फाइव ज़ा टेन, इलेवन हंड्रेड प्लस ये कितना हो जाएगा, six into twenty five, one fifty, ठीक है। Seven by two into one two five zero और ये कितना आएगा कैंसिल करने पे, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू टू ज़ा फोर, टू फाइव ज़ा टेन, तो seven into six hundred and twenty five multiply कर ले कितना हो रहा है, सेवन फाइव ज़ा thirty five, carry over three, seven to ज़ा फोर्टीन, फिफ्टीन सिक्सटीन सेवनटीन का seven, carry over one, seven six ज़ा forty two, one forty three, four thousand three hundred and seventy five. Yes, our answer is right. तो जो total production of TV set है वो कितना है, फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव। एक स्टेटमेंट लिख दीजिएगा, the total production of TV set in first seven year is four thousand three hundred and seventy five. ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये Examples था। देखिए सभी का सभी, इसको भी मैं इंपॉर्टेंट कैटेगरी में ही रखूंगा इस क्वेश्चन को। सभी के सभी क्वेश्चन जो है अलग टाइप के थे, ये सभी को अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा तो फाइव पॉइंट थ्री देखना आपके लिए कुछ भी नहीं लगेगा। देखिए जो लोग प्रैक्टिस करते हैं उनके लिए कुछ नहीं लगता। एक आध क्वेश्चन मैं मानता हूँ कभी कभार हार्ड हो सकता है, बट अगर फॉर्मूला प्रॉपरली सीखे आप, रटने ना जाए मैथमेटिक्स को, हमेशा प्रैक्टिस करके अप्रोच करें। कुछ बच्चे जल्दी सीख जाते हैं, कुछ बच्चे टाइम लगाते हैं, लेकिन कंटिन्यूस प्रैक्टिस से सबका भला होता है। ठीक है, सब हंड्रेड या सब नाइन्टी नहीं ला सकते मैं मानता हूँ, लेकिन सीखने का जो मौका है वो तभी होगा जब आप चीज़ में इन्वॉल्व होंगे। ऐसा नहीं सर ने करा दिया मैं, मेरा तो हो गया बस, ऐसा नहीं है। सर ने कराया अब मैं उसको खुद से करने का कोशिश करता हूँ। अगर मैं सेम चीज़ ला पाता हूँ जो सर ने लेके आया या फिर सर ने जैसे किया उससे जल्दी मैं कर पाऊँ कोई दूसरा मेथड, क्योंकि मैथ्स करने का बहुत सारा मेथड है, लेकिन हाँ ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है।
ठीक है। स्टेप जंप करने के चक्कर पे काफ़ी बार बच्चे बहुत गलत कर देते हैं एंड जितना उनको मिलना चाहिए होता है बोर्ड में हम एक्सपेक्ट करते हैं उससे कम मिल जाता है। और उसी जगह पे जो बच्चे एकदम एक एक बात को अच्छे से फॉलो करते हैं और प्रॉपरली वो जो है कॉन्फिडेंस के साथ लिखते हैं, ओवर कॉन्फिडेंस नहीं, कॉन्फिडेंस के साथ वो अच्छा करके आते हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, Exercise 5.3 हम स्टार्ट करेंगे, तब तक अपना ध्यान रखिए, बाय बाय।